हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with aman cool में। आज हम क्लास नाइन्थ के मिड टर्म एग्जामिनेशन जो कि फर्स्ट दिसंबर 2021 में हुआ है, 2021-22 सेशन के लिए morning shift का जो एग्ज़ाम है वो आपके लिए मैं लाई हूँ। सब्जेक्ट जिसका Science आपका था, 40 मार्क्स का पेपर है, 19 मिनट्स का पेपर हुआ था आपका। इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, हम पूरे पेपर को सॉल्व कर लेंगे ईजिली। 24 क्वेश्चन थे सेक्शन 1 में, उसमें से आपको 20 करने थे। सेक्शन बी में भी 24 क्वेश्चन थे, उसमें से भी आपको 20 क्वेश्चन करने थे। सेक्शन सी में 12 क्वेश्चन थे, उसमें से आपको 10 अटैम्प्ट करने थे। सभी क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के थे और हर एक क्वेश्चन आपका 0.8 मार्क्स का था और कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है इसमें। तो सेक्शन ए में सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, तो टिनक्चर ऑफ आयोडीन में क्या सॉलिड होता है और क्या सॉल्वेंट। तो मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताऊंगी। आयोडीन सॉलिड होता है, अल्कोहल सॉल्वेंट होता है। सी इसमें ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है second question, which of the following is a heterogeneous mixture. तो इनमें से कौन सा हेट्रोजीनियस मिक्सचर है? Chocolate powder in water and kerosene in water, यानी डी ऑप्शन जो है आपका, बोथ बी एंड सी वो आपके करेक्ट हो जाएंगे। आप इस पर डी पे टिक करेंगे। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन, इसमें pure milk, pure milk is a, pure milk एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है, तो इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फोर्थ है which of the following upon shaking will, तो वाटर के साथ जिसे शेक करेंगे ट्रू सॉल्यूशन फॉर्म नहीं करेगा तो वो एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन हो गया, तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है question number fifth, soda water is a solution of. अब जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो भी आ, साथ साथ ऑप्शंस क्योंकि आपके सेम ही हैं वो आप साथ साथ करेंगे। Soda water is a solution of carbon dioxide in water, the solution is compose of gases solution in liquid, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस है और वाटर हमारा लिक्विड है, तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है सिक्स क्वेश्चन, हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी ध्यान से देखेंगे इसे। Select the correct pair of only unicellular organism, तो इसमें आपका B option paramecium and Chlamydomonas वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है seventh question, the cell wall of plant cell is mainly composed of cellulose, तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एट्थ क्वेश्चन है which structures are feature of both plant and animal cells, तो इनमें आपका माइटोकॉन्ड्रिया और सेल मेम्ब्रेन ये दोनों ही, ये दोनों जो हैं वो प्लांट में सेल में भी और एनिमल सेल दोनों में ही अवेलेबल होते हैं, यानी ऑप्शन डी आपका ओनली डी करेक्ट हो जाएगा, यानी only fourth D option correct हो जाएगा। नाइन्थ है वो discovered the first living cell, तो फर्स्ट लिविंग सेल लीवेनहोक ने डिस्कवर करी थी, तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। टेंथ क्वेश्चन है chromosomes are composed of DNA and protein, chromosomes जो हैं वो डीएनए और प्रोटीन में कंपोज होते हैं जो कि न्यूक्लियस में लोकेट होते हैं, इसमें आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Which of the following tissues help in increasing the width and girth of plants, तो width and girth lateral meristem help करते हैं, तो इसमें आपका बी ऑप्शन। हिंदी में भी आप देखिएगा पार्श्व विभज्योतक।
ट्वेल्थ क्वेश्चन है, tracheids, vessels, wood fibres and parenchyma cells are found in xylem, तो वो जाइलम में फाउंड होती है। थर्टीन क्वेश्चन है, identify simple permanent tissue from given pairs, तो पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा ये तीनों ही आपके सिंपल परमानेंट टिश्यू हैं, तो इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नारियल के रेशे कैसे बने होते हैं, यानी the husk of coconut is made up of sclerenchyma tissues, तो इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिफ्टीन क्वेश्चन जो है वो आपका आइडेंटिफाई फर्स्ट सेकंड थर्ड, इस पिक्चर में आपको फर्स्ट और सेकंड और थर्ड को आइडेंटिफाई करना था, तो इसमें आपका जो फर्स्ट ऑप्शन है गार्ड सेल्स, सेकंड होगा क्लोरोप्लास्ट और third epidermal cell, A option जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए, तो वो आ, आप में से तो कोई नहीं होगा, तो आप आ, देख लेंगे। सिक्सटीन क्वेश्चन है the S I unit of speed, तो S I unit of speed is metre per second, इसमें आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है seventeen, which of the following is an example of non uniform acceleration, तो movement of car in crowded road, ये एग्जाम्पल हो जाएगा, इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एटीन है a body thrown vertically upwards reaches a maximum height y, it turns return ground, the distance and displacement travel by body respectively, तो डिस्टेंस जो है जीरो हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट टू वाई, तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आप इस पर यहाँ पे सी पे टिक करेंगे, ये सी ऑप्शन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, इस चित्र में आपको दिखाया दिखाया गया है this is the diagram of device fitted in every car and bike. X and Y आपको आइडेंटिफाई करना है, तो इसमें एक्स जो है ऑडोमीटर है, वाई स्पीडोमीटर है, इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नाइनटीन क्वेश्चन विजुअली इम्पेयर्ड के लिए। ट्वेंटी क्वेश्चन हमारा है, ये आपको वेलोसिटी टाइम ग्राफ दे रखा है, इसमें आपको विच ग्राफ जीरो एक्सेलरेशन, इस ग्राफ में तो ये आप देखिए इंक्रीज हो रहा है, ये डिक्रीज हो रहा है और ये increase decrease increase decrease, but जो जीरो है यानी ये वाला जो आपका ग्राफ है वो जीरो, यानी इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, ट्वेंटी जो क्वेश्चन है वो आपका विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, P and Q are two objects, P और क्यू दो ऑब्जेक्ट्स हैं जिसका मास है five K G and twenty K G, तो आपको बताना है, अ, तो इसमें आपका जो क्यू है मोर इनर्शिया है क्यू में देन पी, यानी इसमें भी आपका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर बी पे टिक करेंगे। जो गोला लगा है उस पर आप ध्यान नहीं दीजिए, जो मैं आपको ऑप्शन बता रही हूँ वही टिक होगा। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है S I unit of force, तो S I unit of force is newton, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री है, when a running bus stop suddenly the passenger fall forward due to, जो रनिंग बस अचानक से रुक जाती है तो जो पैसेंजर होते हैं वो आगे जाके गिर जाते हैं थोड़ा, तो ये किसके अकॉर्डिंग होता है, ये न्यूटन के फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग होता है। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, सेकंड लॉ ऑफ मोशन क्या देता है हमें, फोर्स देता है। Second law of motion given us a measure of force. अब सेक्शन बी, सेक्शन ए हमने कंप्लीट कर लिया फाइव मिनट्स के अंदर, बहुत ईजी से क्वेश्चन थे।
सेक्शन बी में आपको ट्वेंटी फोर क्वेश्चन दे रखे हैं, उसमें से आप जो कि ट्वेंटी फाइव से फोर्टी एट तक है, उसमें आपको ट्वेंटी क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करने हैं। इस क्वेश्चन में मैंने आपको ट्वेंटी फोर के ट्वेंटी फोर क्वेश्चन कराए कर, कर, करेक्ट करवाए हैं आपको। तो सेक्शन ए में ट्वेंटी फोर के ट्वेंटी फोर आपको करेक्ट बताए, बट उसमें से आपने जो ट्वेंटी क्वेश्चंस लिखे हैं वही आपको देखने हैं कि आपने करेक्ट किया है या नहीं। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, which of the following is not a true for compound. तो ए ऑप्शन जो है कंपाउंड हेट्रोजीनियस मिक्सचर नहीं होता, नेचर में नहीं होता, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है an example of chemical change. तो केमिकल चेंज का एग्जाम्पल सोडियम को अगर हम वाटर में प्लेस कर दें तो वो केमिकल रिएक्शन हो जाती है, तो ये केमिकल चेंज का एग्जाम्पल हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन जो है क्वेश्चन है उसमें आपका तो एल्यूमिनियम जो होता है वो हमारा मेटल होता है, एल्यूमिनियम मेटल हो जाएगा, लाइमस्टोन कंपाउंड हो जाएगा, फ्लोरीन नॉन मेटल होता है और सिलिकॉन हमारा मेटलॉइड होता है। तो इसमें आपका जो ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट है twenty eight question, which type of cell division is shown in the diagram. इसमें कौन सा टाइप ऑफ सेल डिवीजन दिखा रखा है, तो ये माइटोसिस है अगर आपने पढ़ा होगा तो। ट्वेंटी एट क्वेश्चन जो है वो आपका एक विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए भी दे रखा है। नेक्स्ट दे रखा है question, question number twenty nine, incorrect match आपको बताना है। तो इनकरेक्ट मैच इसमें से क्रोमोप्लास्ट है। क्रोमोप्लास्ट जो है वो कलर प्रोवाइड करता है लीव्स में, वो प्रोटीन सिंथेसाइज में हेल्प नहीं करता, तो इसमें आपका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर बी पे टिक करेंगे। नेक्स्ट है question number thirteen, which is not a true about suspension. तो सस्पेंशन के लिए जो डी ऑप्शन है, यानी डी यानी फर्स्ट पार्ट ओनली, यानी जो पार्टिकल साइज होते हैं वो सॉल्यूशन से बड़े होते हैं, यहाँ पे छोटे बता रखे हैं, लेस देन बता रखे हैं, तो इसमें आपका डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से थर्टी फाइव आपको असर्शन और रीज़न बेस दे रखे हैं, इसमें आपको सॉल्व करना है। थर्टी वन में असर्शन दे रखा है एक true solution exist Tyndall effect, यानी वो टिंडल इफेक्ट नहीं दिखाता बिकॉज उसके जो पार्टिकल साइज हैं वो लार्ज होते हैं साइज में, तो नहीं सॉल्यूशन के तो छोटे होते हैं। तो आपको पता है यहाँ पे असर्शन सही है और रीज़न करेक्ट है, तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर है थर्टी टू सी, क्योंकि आपको पता है अगर हमारा असर्शन ट्रू हो और रीज़न अगर हमारा फॉल्स हो तो हम सी पे टिक करते हैं। असर्शन रीज़न दोनों ट्रू हो और रीज़न करेक्ट एक्सप्लेनेशन दे असर्शन की तो हम ए पे टिक करते हैं। असर्शन रीज़न दोनों ट्रू हो और रीज़न करेक्ट एक्सप्लेनेशन दे असर्शन की तो हम ए पे बी पे टिक करते हैं, और असर्शन फॉल्स हो और रीज़न भी ट्रू हो तो हम डी पे टिक करते हैं। तो नेक्स्ट है the endoplasmic reticulum which lack ribosome is called smooth endoplasmic reticulum. तो ये करेक्ट है आपका। S R is the mainly involve in protein synthesize. तो असर्शन तो ठीक है पर रीज़न हमारा करेक्ट नहीं है, तो इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी assertion is true but reason is false. Assertion आपको दे रखा है epidermal cells of root commonly bear long hair. Reason the root hair increase the total absorption surface area of root. तो इसमें आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यानी असर्शन ट्रू है और रीज़न भी ट्रू है और रीज़न करेक्ट एक्सप्लेनेशन दे रहा है असर्शन की। थर्टी फोर क्वेश्चन है assertion the movement The motion of car along the circular path is accelerated motion, तो ये असर्शन ट्रू है। इन द सर्कुलर पाथ जो वेलोसिटी होती है वो कंस्टेंट रहती है, तो नहीं, तो इसमें आपका असर्शन, इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट रहेगा। असर्शन ट्रू है बट रीजन फॉल्स है। थर्टी फाइव है, in a tug of war game, यानी एक रस्साकशी के खेल में the rope does not move in in any direction, यानी जो रोप है वो कहीं किसी भी डायरेक्शन में मूव नहीं कर रही थी, क्योंकि जो बैलेंस फोर्स था यानी इधर भी बराबर था इधर भी बराबर था, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। तो इसमें भी ए ही टिक है करा है इसने। थर्टी सिक्स है, to study the effect of nature of solution of a cell, a student place few RBC in uh, solution tanks. After some time RBC increase in size as shown in the picture. What could be the nature of solution? तो आपको पता है आरबीसी जब स्वेलो हो जाए तो नेचर का सॉल्यूशन हाइपोटोनिक होता है, uh, तो इसमें आपका हाइपोटोनिक यानी बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है question number thirty six, S V I student यानी विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट के लिए। थर्टी सेवन जो क्वेश्चन आपको दे रखा है इसमें आप देखिए, तो इसमें आप देखिएगा तो ये आपको फिगर दे रखा है, इसमें आपका जो फर्स्ट है वो फर्स्ट जो फिगर में दे रखा है वो एक्स से मैच होगा आपका, फर्स्ट एक्स से मैच होगा, सेकंड जो आपका वो जेड से मैच होगा और थर्ड जो है वाई से मैच होगा। यानी जो फर्स्ट जो फिगर दिखा रहा है वो स्टोरेज फॉर सेक्स उसका फंक्शन है, सेकंड सेलुलर प्रोसेस को फंक्शन करता है, तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन ये आपका एस आई स्टूडेंट के लिए दे रखा है। आगे थर्टी एट क्वेश्चन, यहाँ पे एल एन ओ पी जो L M N O P सारे एक न्यूरॉन का डायग्राम में मेंशन कर रखे हैं, तो इसमें आपको बताना है करेक्ट ऑप्शन। तो इसमें देखिए एल जो है हमारी सेल बॉडी है, एम जो है वो न्यूक्लियस है, एन जो है वो डेंड्राइन है, ओ हमारा एक्सॉन है और पी नर्व एंडिंग है। तो इसमें आपका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर बी पे टिक करेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट जो कि विजुअली इम्पेयर्ड क्वेश्चन पर्सन के लिए। थर्टी नाइन जो क्वेश्चन है अब यहाँ पे आपको देखा है, ब्लड एक कंडक्टिव कनेक्टिव टिश्यू है, आपको पता है। अब उसके कंपोनेंट और उसके पा, पार्ट्स के फंक्शन बता रखे हैं। तो आपको पता है प्लाज्मा का फंक्शन क्या है, transport gas, nutrients and hormones. और डब्ल्यूबीसी का फंक्शन क्या है, डब्ल्यूबीसी का फंक्शन है प्रोवाइड इम्यूनिटी, यानी इम्यून सिस्टम को बनाए रखता है। आरबीसी का फंक्शन है कैरी ऑक्सीजन और प्लेटलेट्स का फंक्शन है हेल्प इन ब्लड कोएगुलेशन, यानी इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, सी पे आपका मैच हो रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, Reema saw picture of muscular tissue. Reema ने एक मस्कुलर टिश्यू की पिक्चर देखी जो कि सिलेंड्रिकल स्ट्रिप्स और स्केलेटल था, वॉलेंट्री था नेचर में। तो उसने कौन सी टाइप ऑफ मस्कुलर टिश्यू देखी, तो वो स्ट्रेटेड मसल देखी उसने। नेक्स्ट है question number forty one, In in the inner surface of respiratory tract which epithelial tissue is present, तो सिलिटेड कॉलमनर एपिथेलियम प्रेजेंट होता है। तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है question number 42, which is not a characteristic of prokaryotic cells. तो chromosomes are more than one, ये प्रोकैरियोटिक सेल्स का करेक्टरिस्टिक नहीं है। Question number 43, which cell organelle is the suicidal bag of cell. तो लाइसोसोम जो है वो सेल ऑर्गेनेली है जो suicidal bag of the cell कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 44 है, plant cell are different from animal cell because they have cell wall plant cell में होते हैं जो कि एनिमल सेल में नहीं होते। वैक्यूल भी बड़ी होती है प्लांट सेल में, एनिमल सेल में नहीं होती। क्लोरोप्लास्ट भी होता है और एनिमल सेल में नहीं होता। तो इसमें आपका D option all of the above हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45। तो जो 45 क्वेश्चन है इसमें आपका देखिए राइबोसोम जो होगा वो आपका प्रोडक्शन ऑफ प्रोटीन करता है। एस ई आर जो है वो जो पॉइजन और ड्रग्स वगैरह होते हैं उन्हें साइड हटाता है। गोल्गी जो गोल्गी बॉडी होती है वो आपका सॉर्टिंग करती है, पैकेजिंग करती है और मॉडिफिकेशन, और लाइसोसोम क्लीन करता है सेल को। तो इसमें आपका जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, बी से करेक्ट मैचिंग है। 46 क्वेश्चन जो है वो दे रखा है, which statement is true about force, यानी फोर्स के लिए कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है। तो आपको पता है बैलेंस फोर्स जो होती है वो चेंज कर देती है शेप की बॉडी की, ये भी ट्रू है। Balance shape do not change the state of rest और मोशन ऑफ the object, तो ये भी ट्रू है। Balance force do not produce any acceleration, तो कोई भी एक्सेलरेशन प्रोड्यूस नहीं करती, ये भी ट्रू है। फर्स्ट सेकंड थर्ड ट्रू है। To accelerate the motion of an object balance force is required, अगर मोशन को एक्सेलरेट करना हो तो बैलेंस फोर्स रिक्वायर्ड है। तो इसमें आप देखिए ये तीन ऑप्शन तो करेक्ट है, यानी सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47 है, the force required in accelerating a 20 K G object at 10 metre per second is, तो फोर्स जो रिक्वायर्ड होता है वो आप देखिए, फोर्स निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, F is equal to, F is equal to M A. Mass यहाँ पे 20 के जी दे रखा है, मल्टीप्लाई में ए हमें दे रखा है 10, 20 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे 200 आ जाएगा, तो यानी 200 किलोग्राम मीटर पर सेकेंड आपका आंसर आ जाएगा, यानी इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है question number 48, question number 48 जो है गिवन वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ये टाइम वेलोसिटी टाइम ग्राफ दे रखा है ऑब्जेक्ट का 13 K G object, what will be the magnitude of the force of two object 2 to 5 second. तो 2 टू 5 सेकेंड में जो मैग्नीट्यूड हो जाएगा ऑब्जेक्ट का वो ज़ीरो होगा, तो इसमें आपका ज़ीरो जो ए जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। 48 क्वेश्चन विजुअल इम्पेयर्ड के लिए सेक्शन सी हम करते हैं, हमने सेक्शन बी भी 10 मिनट्स में कर लिया। सेक्शन सी आपका 3 केस स्टडी है जिसमें क्वेश्चंस आपको टोटल 12 क्वेश्चंस है। हर क्वेश्चन में हर जो सेक्शन है जो हर केस स्टडी है उसमें 4 क्वेश्चन दे रखे हैं। आपको 12 क्वेश्चन में से सिर्फ 10 क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करने थे। सेक्शन 1 की केस स्टडी दे रखी है आपको यहाँ पे।
तो हमें आपको पता है, तो हमने केस स्टडी को आ, हमने पढ़ ली, डायरेक्ट हम क्वेश्चन करते हैं इन्हें। तो which is the component of a solution, तो सॉल्यूट भी होता है और सॉल्वेंट भी होता है, तो इसमें आपका C option both A and B correct हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 15, आयोडीन टिंचर यानी tincture of iodine is a, तो टिंचर ऑफ आयोडीन क्या है? Solution of solid and liquid, यानी सॉलिड जो हमारा आयोडीन होता है और अल्कोहल लिक्विड होता है, तो इसमें आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है question number 51, concentration of solution is amount of solute present per unit volume, तो इसमें भी आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 52 है, तो 52 आफ्टर एनालाइजिंग या, या ये जो ग्राफ एनालाइज करा, एक स्टूडेंट ने कंक्लूड करा solubility of solution increase with increase in temperature of the solution, तो ये तो उसने सही कंक्लूड किया। सेकंड इसमें दे रखा है आपको solubility is not affected by increase और डिक्रीज इन टेम्परेचर, तो सॉल्युबिलिटी अफेक्ट होती है, तो ये तो गलत कंक्लूड किया गया। सैचुरेशन लेवल जो कि है एक सॉल्यूशन का वो इंक्रीज हो जाता है जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं, तो ये भी उसने सही कंक्लूड किया। At 90 degree dissolve amount of sodium chloride is maximum, तो 90 डिग्री में जो डिसॉल्व अमाउंट था वो मैक्सिमम था, तो ये गलत कंक्लूड करा, यानी जो फर्स्ट एंड थर्ड ऑप्शन है उसमें करेक्ट हो जाएगा, इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा। 49 से 52 जो क्वेश्चन है वो विजुअली इम्पेयर्ड के लिए, ये क्वेश्चन आपको नहीं करने थे क्योंकि आपने 49 से 52 ऑलरेडी कर लिए। नेक्स्ट जो आपका दे रखा है वो है सेकंड केस स्टडी दे रखी है, इस केस स्टडी को आपको पढ़ना है अच्छे से। अब इसके बेस पे क्वेश्चन देखते हैं हम। 10 से आपको बताना है acceleration between 10 to 30 second, तो हम ग्राफ में देखें तो 10 टू 30 सेकेंड में आपका ज़ीरो एसेलरेशन था, तो इसमें आपका ज़ीरो ऑप्शन आ जाएगा। फिर है बस द्वारा 10 से 30 सेकेंड के बीच की तय की गई दूरी, तो 10 से 30 सेकेंड के तय की तय की गई दूरी 100 मीटर थी, तो इसमें आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर है which part of the graph represent the retarded motion of the bus, तो रिटार्डेड मोशन यानी सबसे कम मोशन यानी मंदन गति, तो वो डी डी पार्ट दिखा रहा था। 56 है दे रखा है in which part of the graph velocity is minimum, velocity किसमें सबसे कम थी, मिनिमम थी, तो वो ए में थी सबसे कम। आप देखिए यहाँ से स्टार्ट हुई थी तो सबसे कम ए में थी। नेक्स्ट है 53 से 56 आपने अभी क्वेश्चन करे, वो ऐसा यहाँ पे उनके लिए भी दे रखे हैं विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स के लिए भी, तो ये आपको नहीं करने थे। केस स्टडी थर्ड दे रखी है यहाँ से, अब आपकी केस स्टडी थर्ड को पढ़ना है अच्छे से। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन दे रखा है, सबसे पहले which muscle is involuntary nature, तो जो स्मूथ मसल होती हैं और जो कार्डियक मसल होती है दोनों ही इनवॉलेंट्री होती है, यानी ये भी होती है ये भी होती है, यानी इसमें आपका बोथ बी एंड सी यानी डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है question number 58, question number 58 में smooth muscle is present in, smooth muscle किस में प्रेजेंट होती है, हार्ट में प्रेजेंट होती है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है, which muscle never get tired, कौन सी मसल जो कभी थकती नहीं है, जी कंटिन्यूसली रिलैक्स और रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट करती रहती है पूरी लाइफ टाइम, तो वो होती हैं कार्डियक मसल्स। और स्मूथ मसल यानी स्टेटेड मसल भी हो, कार्डियक मसल भी होती हैं और सॉरी स्मूथ मसल भी होती हैं। तो इसमें आपका ए एंड बी दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, तो आप इस पर बोथ ए एंड बी पे टिक कर लेंगे, sorry both A and B option जो आपका डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ला-, लास्ट क्वेश्चन है question number sixteen, muscles can show movement due to their position, presence of adipose tissue, contractile muscles या देयर अटैचमेंट टू बोन्स। तो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स की वजह से ये केस स्टडी में ही लिखा था आंसर, तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। ना, ना, आगे जो 57 से 60 क्वेश्चन दे रखे हैं वही क्वेश्चन है बट, अ, विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स के लिए। तो ये आपका जो कंप्लीट होता है पूरा पेपर मैंने सॉल्व करा दिया। कोई भी क्वेश्चन में डाउट है अभी भी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और ये वीडियो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, हमने आपके लिए इतनी मेहनत करी तो आप एक लाइक तो ज़रूर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपके जितने क्वेश्चंस गलत गए वो आप बेझिझक मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और जिसके फुल ऑफ, अ, 40, अ, आप अपने नंबर जितने भी आपके क्वेश्चंस करेक्ट हैं उन पे आपको मल्टीप्लाई करना है 0.80 से, एंड देन आपके मार्क्स ऑब्टेन पता चल जाएंगे आपको 40 में से आपके कितने मार्क्स आए, तो वो आप करके देखेंगे और जितने मार्क्स आए वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.